ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
जब हर कहीं किसान लुटा है और लुटने के बाद उसको बचाने की बात करेंगे और और लुटाने की बात करेंगे। ये अध्यादेश लुटाने वाला अध्यादेश है कि जात बरादरी छोड़ के किसान बरादरी में वापस आओ। बयालीस हजार चार सौ अस्सी किसान और मजदूर ने आत्महत्या कर ली एक साल में।
जो किसान की कहे उसकी कहो।
जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होने की जब तक बैठे रहेंगे अनिश्चित
जब तक सरकार ध्यान नहीं देगी देश के किसानों की तरफ, देश का किसान ऐसे गड्ढे में धंसता चला जाएगा।
ChalChitra Abhiyaan में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ सरदार वीएम सिंह जी हैं, जो पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश में और बल्कि उत्तर भारत में किसानों के और ख़ास करके गन्ना किसानों के मुद्दों के लिए कई सालों से संघर्ष करते आ रहे हैं, उनके मुद्दों को बार बार उठाते आ रहे हैं और एक पूर्व एमएलए भी हैं और उसके साथ साथ राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के संयोजक भी है। वीएम सिंह जी, बहुत बहुत आपका स्वागत।
शुक्रिया।
नौजवान जो है वो खेती में जाना नहीं चाहता है, घाटे का सौदा हो चुका है, इससे जीविका नहीं बन पा रही है। इसी संदर्भ में मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि इन्हीं कुछ सवालों को सरकार कम से कम ये कहती है कि इन्हीं कुछ सवालों को मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने पीछे तीन अध्यादेश पा, पारित किए हैं। उन्हीं तीनों अध्यादेश पर अगर हम एक एक करके बात करें, क्योंकि पहला जो अध्यादेश है farmers agreement of price assurance and farm services ordinance, जो कि मतलब कुल मिला के एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के लिए कुछ दरवाजे खोले हैं। आ, इस अध्यादेश के बारे में आपका क्या कहना है? क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना छोटे ना छोटे स्तर पर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पहले भी हिंदुस्तान में इधर कई जगह पंजाब में या बाकी जगह महाराष्ट्र में देखने को मिली है। उस संदर्भ में उनका क्या असर रहा है और अब आपको क्या लगता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के जो दरवाजे खुले हैं ये किसानों के लिए कितना बेनिफिशियल है?
आपने खुद ही इसका उत्तर दे दिया कि पहले भी ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती थी, नतीजे अच्छे नहीं हुए। पेप्सिको की बात करें,
जी।
पेप्सी टमाटर और आलू लेके आई कॉन्ट्रैक्ट के साथ लोगों के कि भाई आप उगाओ, पंजाब में भी हरियाणा में भी आप उगाओ। लोगों ने बड़ा उस समय कहा, जैसे इनका है ना फ्लैगशिप प्रोग्राम की बात करते हैं, वैसे वो फ्लैगशिप प्रोग्राम था नब्बे के अंदर।
जी जी।
क्या हुआ? आलू लगाए, टमाटर लगाए, किसान बर्बाद हो गया। बर्बाद क्यों हो गया? आलू भी लगा, टमाटर भी लगा, बीज भी बढ़िया था। उन्होंने बीज दिया अपने हिसाब से, अपने रेट पे, खाद दिया अपने रेट पर, फिर आगे ग्रेडिंग पर, नहीं ये छोटा है, ये मोटा है, ये पतला है, ये दुबला है, और रिजेक्ट कर दिया। जब रिजेक्ट कर दिया, उसी को आधे रेट पे, उससे कम रेट पे वापस ले लिया। उनमें और हमारे आरटीओ में क्या फ़र्क है? मंडियों में क्या होता है? धान के अंदर यूं पकड़ते हैं, उनके हाथों में मॉइस्चर मीटर लगे हैं, बोले दागी है, काला है, एफसीआई के लोग, दागी है, काला है, भाई नमी ज़्यादा है, बारह परसेंट तेरह परसेंट, इसमें तो अठारह परसेंट है, और फेंक देंगे, रिजेक्ट। उनके हाथ में मॉइस्चर मीटर है। जो काम हमारे यहाँ के लोग कर रहे हैं वही ये लोग कर रहे हैं। और इनके अंदर एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में क्लॉज है, हमें बेचेंगे अपने हिसाब से रेट पे, खाद है, कीटनाशक है, दवा है, बीज है, अपने रेट से सेटल करेंगे। MSP की बात ही नहीं है कि मिनिमम क्या होगा। चलो एक मिनट के लिए उन्होंने मिनिमम से भी ज़्यादा सेटल कर लिया हमसे रेट। फिर एक क्लॉज है उसके अंदर, मुआयना करने का इंस्पेक्शन क्लॉज है। इंस्पेक्शन में कह देंगे अरे पाले में मर गया ये तो यार, ये सुकड़ गया, नहीं हम मैं नहीं लेता। वो राइट है उनके पास। मतलब फिर हम केवल उनके रहमो करम पर ही जिंदा रहेंगे।
बिल्कुल।
भाई मेरा इंस्पेक्शन कर ले, नहीं भाई तू थोड़ा ले ले, कर ले, मेरे दे दे, मैं अब लुट जाऊंगा, मर जाऊंगा मैं। तो जब हमने पहले देखा है गुजरात के अंदर, महाराष्ट्र में कपास की अगर बात करें, हम आलू की बात करें, टमाटर की बात करें, हम गन्ने की बात करें, जब हर कहीं किसान लुटा है और लुटने के बाद उसको बचाने की बात करेंगे और, और लुटाने की बात करेंगे। ये अध्यादेश लुटाने वाला अध्यादेश है। जब आप किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हो, समझौता करते हो, रजिस्टर्ड कॉन्ट्रैक्ट होगा इसके अंदर, पाँच साल का मिनिमम होगा और मैक्सिमम इटर्निटी तक होगा। उस समय क्या होगा?
That's
वो कह रहे हैं जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाएगा वो छोड़ के जाना चाहेगा, छोड़ के जाना पड़ेगा उसको। क्या फर्क पड़ रहा है? आज तो आदमी किसान मोहताज है बच्चों की फीस देने के लिए, मोहताज है अपने खाने के लिए, वो मोहताज है हर वो चीज़ का। त्यौहार आ रहा है, त्यौहार के लिए पैसे नहीं है। वो क्या करेगा कि आपने दो कमरे डाल के दे दिए, बाद में छोड़ गया, तो क्या करेगा वो? आज की तारीख में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के अंदर एक ढेला फायदा नहीं होने वाला किसान को। अगर आपने जिससे कॉन्ट्रैक्ट किया उससे लड़ाई हो गई आपकी, तो कहाँ जाओगे आप? हम तो अपने गन्ने के लिए कोर्ट जाते हैं, कोर्ट से आदेश लेके आते हैं, देर सवेर पैसा तो मिलता है। इसमें आप जाओगे, एसडीएम आपका कंसिलेशन बोर्ड बनाएगा, वहां जाओगे, नहीं कुछ होता उसकी अपील होगी एसडीएम के यहाँ, एसडीएम की अपील होगी कलेक्टर के यहाँ। अरे ये लोग तो उद्योगपतियों की जेब में होते हैं भाई,
तो ये वैसे ही कोर्ट तक नहीं पहुंचेगी बात, क्लॉज के तहत अलाउड ही नहीं है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में,
कोर्ट अलाउड ही नहीं है, अलाउड ही नहीं है। तो क्या करेगा किसान को? ये तो मरने का रास्ता दिखा रहे हो।
एक्चुअली यहाँ से मेरा दूसरा सवाल भी आता है, क्योंकि जो आपने खुद ही अभी कहा कि दूसरा अध्यादेश भी कहीं ना कहीं इसके साथ जुड़ा है, नाम उसका दिया गया है कि farmers produce trade and commerce ordinance. अब इसमें जो कह रहे हैं कि एपीएमसी के बाहर भी आज किसान अपना आ, अपनी फसल बेच सकता है, और उसी के साथ साथ एक ये बात जो निकल कर आ रही है कि कहीं ना कहीं MSP या न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता है वो भी शायद कहीं ना कहीं लोगों को डर है कि डिसमेंटल हो सकता है इस ऑर्डिनेंस या अध्यादेश की वजह से। आप इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
मोदी जी का कहना यह है, हम लोग तो बचपन से खेती कर करके बूढ़े हो रहे हैं, पर अफसोस यह है हमारे नेता हमसे बहुत ज़्यादा उस्ताद हैं, वो ज़्यादा समझते हैं हमसे। उनका कहना है कि अध्यादेश के अंदर वन नेशन वन मार्केट, आप एपीएमसी की बात कर रहे थे सालों साल कि एपीएमसी हमें लूटती है, मतलब एपीएमसी बीमार है। हमने तो एपीएमसी को मार डाला, खत्म कर दिया।
जी।
अब हमने कहा जहां जाना है जाओ, जितने में बेचना बेचो, खुली छूट है। पहले कौन सा हमारे हाथों में हथकड़ी लगी थी बाहर जाने में? पर बाहर हम क्यों नहीं जा सकते थे? पिचासी छियासी परसेंट आज पॉपुलेशन जो है खेती करने वाली दो तीन एकड़ के दायरे के अंदर आते हैं, सिमट जाते हैं।
छोटे किसान हैं, मध्यम किसान हैं ज़्यादातर।
उसी में वो चारा लगाता है, चारा काहे के लिए? अगर पशु नहीं होगा, दूध नहीं बिकेगा घर से, तो रात का खाना नहीं मिलेगा उसको। आज खाना दो एकड़ तीन एकड़ वाला अपनी गेहूं, चना, दाल, मसूर बेच के, सरसों बेच के नहीं करता है, वो पशु के दूध से जीवित है आज। तो चारा लगाता है, चार छह पशु रखेगा, चारा भी ज़्यादा हो जाएगा। उसके साथ साथ कुछ सब्जी भी लगाता है, उसी में अनाज भी लगाता है। अब जब वो अनाज पैदा करता है तो पूरे बारह महीने के लिए या छः महीने के लिए अपने घर के लिए भी रखेगा। गेहूं की बात है तो पूरे बारह महीने का रखेगा। बेचने के लिए तीन एकड़ वाले के पास मुश्किल से दस क्विंटल से लेके बीस क्विंटल होता है।
हम्म।
अब वो अपनी लोकल मंडी में जाने के लिए तो साधन है नहीं उसके पास। वो कहाँ जाएगा? कलकत्ता। कहाँ जाएगा? दिल्ली। आजादपुर मंडी कहाँ जाएगा वो सब्जी बेचने के लिए अपनी? उसके बाद सब्जी होती है दो टोकरे तीन टोकरे, वो जाता है केवल लोकल एपीएमसी मंडी। साढ़े छः हजार एपीएमसी मंडियों में रजिस्टर्ड, एपीएमसी मंडी रजिस्टर्ड हैं देश में। उनको ठीक करने की बात थी, वो वहां जाए, MSP उसका हो, हर सब्जी का MSP हो, हर दूध का MSP हो। अगर किसान को प्रोटेक्ट करना है तो MSP क्या होता है? एक रेट गवर्नमेंट तय करती है कि आपकी लागत कितनी है, हमारा डीजल है, हमारा खाद है, कीटनाशक दवाई है, मिनिमम लेबर है, आप बढ़ाए जा रहे हो प्राइस इंडेक्स के हिसाब से। अभी देखा आपने बीस रुपये आपने बढ़ा दिया डीजल का रेट, जबकि इंटरनेशनल मार्केट में 130 140 डॉलर से 40-45 डॉलर आ गया। आपने हमारा बढ़ा दिया और आपको शर्म नहीं आई उस समय? आपने गन्ने का रेट एफआरपी यहां आपने एक लीटर पे बीस रुपए बढ़ा दिया, जबकि जरूरत नहीं थी। यहां हमें जरूरत थी एफआरपी एक क्विंटल पे आपने दस रुपए बढ़ाया। एक ऑर्डिनेंस चाहिए कि MSP से कम कोई खरीदेगा तो जेल जाएगा। जैसे मैंने कहा डीजल है, खाद है, हर चीज़ बढ़े जा रहा है और हम सरकारी रेट से कम ले नहीं सकते। हम हम सरकारी रेट से एक पैसा कम नहीं ले सकते। वही जब सरकारी हो गया MSP मिनिमम, क्या मिनिमम का मिनिमम होता है क्या?
<coughs> तो हमको भी मिनिमम मिलना चाहिए। उससे ऊपर कोई दे, कॉन्ट्रैक्ट करे, बड़ा अच्छा है, कॉन्ट्रैक्ट भी करा लो आप, कोई दिक्कत नहीं मुझे, पर मिनिमम के ऊपर कराओ, इंस्पेक्शन क्लॉज नहीं होगा। ये चीज़ें हैं किसान को बचाने की बात करूंगा। जैसे मैंने कहा, एक ऑर्डिनेंस है Essential Commodities Act का अमेंडमेंट निकाल दिया आपने बाहर, निकाल दिया आपने, सब बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल दिया कि उस पर MSP की हो गया कि MSP शायद अब नहीं होगा।
जिसमें से दालें, अनाज, आलू, वो सब कुछ निकाल दिया, प्याज, हम्म
जब आप देखते हो कि अनाज, दलहन, तिलहन आवश्यक वस्तु है, एसेंशियल कमोडिटी है, तभी आप खरीदते हो लोगों को देने के लिए। जब आप एसेंशियल कमोडिटी के दायरे से निकाल दोगे, ये वस्तु आवश्यक नहीं है, तो सरकार पीडीएस में देगी नहीं, एसेंशियल ही देगी ना।
एग्जैक्टली।
जब पीडीएस से निकल जाएगा तो सरकार खरीदेगी नहीं। आज MSP पे खरीदती है सरकार, वो अलग बात है कि 6% खरीदती है, बाकी नहीं खरीदती। जब MSP नहीं, जब खरीदोगे नहीं तो MSP नहीं होगा, MSP नहीं होगा तो आपका पहला जो प्रश्न था वो आ जाएगा कि MSP खत्म होने का पूरा का पूरा इन्होंने रास्ता बना लिया है, बिना सोचे समझे, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं विदाउट एप्लीकेशन ऑफ माइंड, ये Ordinances बने हैं।
हम्म
अब रही बात आपकी, जो
ये एप्लीकेशन ऑफ माइंड अगर था भी तो सिर्फ कॉर्पोरेट बेनिफिट्स के लिए बनाया गया है।
नहीं, ये इसमें बिल्कुल आज कॉर्पोरेट्स क्या करेंगे, अडानी अंबानी वगैरह वगैरह, आज छोटे छोटे व्यापारी भी इतने खुश नहीं हैं। कॉर्पोरेट्स क्या करेंगे, इनको फंड करेंगे, एक रुपए की चीज़ आठ आने में खरीदेंगे और आगे दो रुपए में बेचेंगे। होर्डिंग भी आपने खत्म कर दी ना उसमें, अमेंडमेंट वाले में जो पहला वाला था कानून, उसमें आपने होर्डिंग भी खत्म कर दी। पहले तीन बटा सात था, आपने ज़्यादा भर लिया तो तीन बटा सात में अंदर चलो भाई, वो भी खत्म कर दिया। तीन बटा सात किसान के ऊपर तो नहीं था ना, ट्रेडर्स पे था ना। तो आज ये तीनों ऑर्डिनेंस जो हैं, ये केवल और केवल उद्योगपतियों को, पूंजीपतियों को, जिसे कॉर्पोरेट हम कहते हैं, उनके भले के लिए है। अभी आपने देखा ना, दो दिन पहले आंकड़े आ गए, बयालीस हजार चार सौ अस्सी किसान और मजदूर ने आत्महत्या कर ली एक साल में। किसान आज जो है परेशान है। आज गांव में देखिए, बच्चों की जीविका ना होने के कारण कोरोना में, कुछ कोरोना में चला गया और कुछ नोटबंदी में चला गया, उनकी जीविका आज खत्म हो गई है। आज कुछ विदेश जाते थे वो भी नहीं जा सकते आप कोरोना के चक्कर में, तो क्या करेंगे? हमें खेती को जिंदा करना होगा और नौजवानों को जीविका देनी होगी। आज गांव में जो हाल हो रहा है, गांव में यह हाल है कि लड़की का बाप खुद खेती करता है, <coughs> खेती से इतना तंग हो गया है कि अपनी बेटी का हाथ कोई खेती करने वाले को नहीं देता, पाँच एकड़ वाले को भी नहीं देता। वो चपड़ासी के बेटे को देने को तैयार है आज। इतना बुरा हाल हो गया है। इस चक्कर में आज ऑर्डिनेंस लाओ तो ऐसा लेके आओ जिसमें कम से कम मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो, किसान बचे। तो इन चीज़ों को देखते हुए करते हुए आज खेती को ज़िंदा करना है। नौजवानों को आज जो है कम से कम नहीं तो आज नौजवानों को कम से कम एक जीविका मिले, वही हमारा लक्ष्य है। वो ऐसा नौजवान है जो खेती से बहुत दूर भाग गया है। हमारी कोशिश हो रही है उसको लाने की वापस। उनसे हम बार बार कह रहे हैं, वेस्टर्न यूपी में कह रहे हैं कि भाई समझ लो, अगर तुम्हारे गन्ने का रेट साढ़े चार सौ हमने करा दिया, हम तो आज भी चुनौती देते हैं योगी बाबा को, तुम साढ़े चार सौ कर दो, नहीं करो तो हम लोग करेंगे आके, किसान अपनी सरकार बनाएगा।
VM Singh जी, आपने थोड़ी देर पहले एक बात बोली थी कि अब किसानों की सरकार आएगी। सच्चाई ये है कि 60 प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या इस देश की किसी न किसी रूप में कृषि क्षेत्र से पर निर्भर है अपनी जीविका के लिए, लेकिन 60 प्रतिशत से भी ज़्यादा जनसंख्या कृषि क्षेत्र से होने के बावजूद भी क्यों ऐसा बार बार हो रहा है कि किसानों की मांगे हर बार किसानों को बड़ी बड़ी संख्या में लोगों को दिल्ली तक लाना होता है, अपने इलाकों में पश्चिम यूपी में हर साल कम से कम दो तीन बड़ी हड़तालें होंगी, किसी न किसी मिल के सामने होंगी कि भाई रेट अपना पेमेंट नहीं हो रही है, या किसी न किसी मुद्दे को लेकर बड़े बड़े आंदोलन हर बार करने पड़ रहे हैं। ऐसा क्यों है कि भाई किसानों की नहीं सुनी जा रही है किसी भी सरकार में?
पहली चीज़ ये है, नेताओं ने एक रास्ता ढूंढ लिया है, किसान को किसान किसानी से हटाओ, बेशक खेती करे, उसको जात बरादरी में घुसा दो। आज जब इलेक्शन आता है, कौन सा किसान किसान बन के वोट देता है? वो जाट है, वो गुज्जर है, वो सैनी है, वो त्यागी है, वो ब्राह्मण है, वो ठाकुर है, वो कुर्मी है, वो लोध है, चलते जाइए। अगर एक ने दिया भाई जाट ज़्यादा इस इलाके में, जाट को टिकट दिया, दूसरा गुज्जर को दे देगा, भाई जाट इकट्ठे हो गए, गुज्जर इकट्ठे हो जाओ। अब ये नहीं मालूम कि जाट की अम्मा कौन है, धरती माता, गुज्जर की माँ कौन है, धरती माता। धरती माता को भूल जाते हैं। तो ये जो नेताओं का जो काम है कि हमें जो है <coughs> पूरा अलग कर दिया, भाई हमारी माँ जब एक है तो हम जात बरादरी में क्यों जाते हैं, हम किसान भाई क्यों नहीं हो सकते? उसी को लेकर आज हम पूरे विश्व में लड़ रहे हैं, देश में लड़ रहे हैं कि जात बरादरी छोड़ के किसान बरादरी में वापस आओ, तभी किसान का भला होगा, तभी बच्चों को एक जीविका मिलेगी।
तो वी एम सिंह जी, जैसे आपने बताया कि अभी अखिल भारतीय किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी की आपने बात की, जिसमें आपने मुझे बताया था कि जो खेत मजदूर, मैं पुराने पिछले सवाल पर वापस आ रहा हूँ कि खेत मजदूरों को भी किसान की श्रेणी में आप लोग जोड़ रहे हैं। उसी के साथ साथ महिलाएं भी खेती का काम करती हैं।
महिलाएं भी खेतों में जा रही हैं और कृषि क्षेत्र में और कृषि उत्पादन में उनका भी एक बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन किसान आंदोलनों में आज भी महिलाओं को नहीं देखना देखना नहीं देख पा रहे हैं, ना लीडरशिप में, ना जो भीड़ आती है उसमें भी बहुत कम महिलाएं देखने को मिल रही हैं। महिला जितना एक खेत में अपना योगदान दे रही है, उस आंदोलन में कब हम देख पाएंगे कि उसी तरीके से योगदान दे पाएगी?
हम लोग खेत की केवल बात क्यों करते हैं? मैं मानता हूं कि महिलाएं जो आज हैं वो घर चलाने में योगदान देती हैं। जो नहीं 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 घर चलाने में आज जो पशु की मैंने बात करी, पशु से जो है घर चलता है और महिला जो है बाहर जाके न्यार भी काटती है और सन्नी भी करती है, दूध भी निकालती है, वो सब कुछ करती है।
वहाँ पर भी योगदान दे रही है। हाँ हम्म जी जी बिल्कुल।
और इसीलिए हमने डेयरी फार्मर को, मछली उत्पादन करने वालों को, आदिवासी को, महिलाओं को, सबको इस श्रेणी में रखा है। जो हमने बिल बना के दिया था पार्लियामेंट में, किसान की श्रेणी में है, महिला आगे है।
ये किसान की श्रेणी में आएंगे, हम्म हम्म
आज महिला को हमें सम्मान देना पड़ेगा।
तो आंदोलनों में कब नजर आएंगे आप, अगर आप कह रहे हैं कि भाई सब?
देखिए, आंदोलन में मैं बताऊं, हमारे यहाँ प्रतिभा शिंदे जी हैं, महाराष्ट्र से हैं, गुजरात से हैं, उनके साथ ज़्यादा महिलाएं हैं। मेधा पाटकर जी के साथ ज़्यादा महिलाएं हैं।
जी जी।
ऐसे बहुत महिला नेता हैं। पर ये आपका कहना सही है, इनकी संख्या बढ़नी पड़ेगी।
आखिर में आ, मेरे आखिरी एक दो सवाल हैं। एक तो ये कि गन्ना किसान हर साल आ, रेट बढ़ाने के लिए आंदोलन करते हैं, हर साल तो नहीं, हर दो तीन साल तो एक आंदोलन होता ही है पश्चिम उत्तर प्रदेश में रेट बढ़ाने के लिए। आ, अभी भी प्रति क्विंटल मेरे ख्याल से ढाई सौ से तीन सौ रुपये के ऊपर ज़्यादा नहीं जा पा रहा है गन्ने का रेट। आप लोग साढ़े चार सौ की मांग कर रहे हैं, आ, ये आप रियलिस्टिकली कहाँ जाते हुए देख रहे हैं?
देखिए, पहली चीज़ तो मैं बताऊं कि आप मुझे बता दीजिए कौन से गन्ना किसान संगठन ने रेट बढ़ाने की मांग करी है पिछले दो तीन साल में। लास्ट हुई थी 2009 में, जब हम लोग गए थे, केन कमिश्नर को घेर लिया था 2009 के अंदर और कहा था कि मार्केट रेट एक सौ पैंसठ रुपये है और आपने ये रेट तय किया था जब चीनी का रेट था सोलह रुपये, आज चीनी का रेट बत्तीस हो गया है, हमें दो सौ अस्सी से कम नहीं चाहिए, क्योंकि उससे उस साल एक सौ चालीस हमने डबल हमने कर दिया था। मायावती जी की सरकार में तीन घंटे में लाठीचार्ज और भगाते थे, थे। हम लोग वहाँ दो दिन दो रात रहे और जब तक एक मिल एक रेट, एक एक मिल एक रेट, एक सोसाइटी एक रेट, अगर एक ने बढ़ाया सबको बढ़ाना पड़ेगा। वो जब तक आदेश हमने लागू नहीं करवा दिया वहाँ बैठे रहे हम लोग। बीस पच्चीस हज़ार लोग थे, पाँच सात हज़ार बॉडी सूट लेके लाठी लेके आ गए आ गए पर सुप्रीम कोर्ट का आदेश लागू करना पड़ा। हम तो कानून के तहत चलते हैं ना। और आखिरी में क्या हुआ, उसी साल एक सौ पैंसठ के बदले आखिरी पर्ची में दो सौ पचपन, दो सौ साठ रुपये मिला था किसानों को।
VM singh जी, आखिरी सवाल, और यहाँ सॉरी दो सवाल मैं जोड़ रहा हूँ। एक तो जैसे हम बात कर रहे थे बाकी सारी दिक्कतें जो हैं ही जिस पर आप विस्तार से बात कर रहे हैं, लेकिन अगर रेट बढ़ भी रहा है, लेकिन रेट बढ़ने के साथ साथ किसान जो है वो कई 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 महीने अपनी पेमेंट के लिए रुका रहता है, उसके लिए आंदोलन करता है, छः छः महीने हो जाते हैं पेमेंट नहीं होती है, उससे भी ज़्यादा साल साल भर की पेमेंट्स रुकी हुई हैं किसानों की कई जगह। और उसके साथ साथ मेरा ये जो दूसरा सवाल है कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में ख़ासकर कि 20-25 साल पहले तक भी अगर हम देखें, ज़्यादातर जो मिलें थी वो आ, मतलब आ, कुछ हद तक सरकारी थी और कुछ हद तक सहकारी थी। इन मिलों का भी धीरे धीरे निजीकरण हुआ है। मतलब अभी एक साल पहले ही देख लें तो रमाला मिल जो थी, जो एक्चुअली एक डेढ़ साल पहले ही जो घाटे में भी नहीं चल रही थी, उसका भी निजीकरण हो गया है। क्या ये मिलों का निजीकरण होना किसान के फ़ायदे में रहा है या नुकसान में रहा है?
मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से ये तो इतना बड़ा क्वेश्चन है कि हम लोग शाम शाम तक बैठे रहेंगे तो हो जाएगा, पर मैं आपको उत्तर देता हूँ, मैं आपको मैं संक्षेप में उत्तर देता हूँ।
फिर भी आप थोड़ा सा संक्षिप्त में। जी जी।
उस समय ये था कि अस्सी मिलें थीं, जैसे आपने कहा, सरकारी कोई नहीं थी, सहकारी थी, कोऑपरेटिव और निगम की थी, जैसे आप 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 सरकारी कह सकते हैं।
निगम की थी जी।
<coughs> अस्सी मिलें थी और प्राइवेट थी पैंतीस, आज प्राइवेट हो गई हैं पंचानवे और निगम और सहकारी मिलके हो गई हैं चौबीस। चार मिलों का फर्क हुआ है। और ये मिल मालिक रोज रोते हैं, मर गए, पैसा नहीं है हमारे पास, कहाँ से लाएं, घाटे का सौदा है। और खुद इनकी इनके रिजर्व, किसी के 200 के रिजर्व थे 200 करोड़ के, 3000 करोड़ के हो गए। और बजाज को देख लो ना, दो मिले थी उसकी, एक पलिया और एक गोला लखीमपुर खीरी में, आज 16 मिले हैं, 15 मिले हैं। मुझे एक किसान बत, मुझे एक किसान एक किसान बता दो ना मुझे, जिसकी दो एकड़ थी आज सोलह एकड़ हो गई हो।
तो घाटे का सौदा है तो इतनी मिलें कैसे बढ़ रही हैं?
सोलह एकड़ वाले की बिक बिक के दो एकड़ तो हो गई है। मिल मालिक, पूंजीपति, पूंजीपति, उद्योगपति, पैसे वाले, जब वो नेता को पैसा देते हैं, एक रुपये देते हैं तो नेता सोचता है कि एक रुपये तो आ गया, बीस पैसे अगर किसान में बांट दूंगा मैं तो मैं फिर जीत जाऊंगा।
पूंजीपति, उद्योगपति, हम्म।
और किसान कहता है अरे नेता ने बीस पैसे दे दिए, बड़ा काम कर दिया।
जबकि अधिकार के जो उससे कई ज़्यादा रुपए हैं वो उसको मिल नहीं रहे हैं।
जो उसका वो ये नहीं देखता कि नेता ने अगर उसको पाउच पिला दिया है, अगर उसको थोड़ा पैसा सौ डेढ़ सौ रुपये वोट का दे दिया है, वो गन्ने पे अपने एक एकड़ पे अगर 400 क्विंटल एकड़ का होता है, 80 क्विंटल बीघे का होता है, उसका अगर 135 रुपये 140 रुपये मारा जा रहा है तो पचास हज़ार रुपये एकड़ खराब कर रहा अपना। पचास हज़ार रुपये एकड़ उसको अगर मिलता है उसको छोड़ते हुए वो नेता के पाउच पे आ जाता है, पैसों पे आ जाता है। वो पैसा नेता कहाँ से लाएगा? मिल मालकों से लाएगा। आखिर तुम्हारा ही पैसा मार के तुम्हें उसमें से एक कौड़ी मिल जाती है और तुम खुश हो। इसलिए तो आज किसान बर्बाद हो गया, खेती खत्म हो गई है। बच्चे समझते हैं ये बातों को, तभी बच्चे खेती नहीं कर रहे आज। इसके हल निकालेंगे और ये रॉकेट साइंस नहीं है। मैंने तो मोदी जी को लिखा, योगी जी को लिखा, जिस दिन आप चाहोगे हल निकल जाएगा, पर आपकी नीयत साफ होनी चाहिए बस।
नीयत साफ़ होनी चाहिए और किसानों के लिए और मज़दूरों के लिए हल ज़रूर निकलेगा। आ, आज हमारे साथ सरदार वी एम सिंह जी थे, जिन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं आज जिस तरह के अध्यादेश आ गए हैं देश में किसानों के लिए, जो अभी तीन नए अध्यादेश आए हैं, उससे किसान ही अपने ही खेतों में बड़े बड़े कॉरपोरेट के लिए मजदूर बन जाएगा। ChalChitra Abhiyaan के साथ जुड़े रहें। आने वाले हफ्तों में हम किसानों के लिए और ख़ास करके गन्ना किसानों के मुद्दों को लेकर बार बार आपके बीच में आते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका VM Singh ji.
Thank you, बहुत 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 धन्यवाद।
Thank you so much.